हेलो फ्रेंड्स, मैं मिथिलेश आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ, जो कि आपके RRB alp technician, जो भी एसएससी एग्जाम, जो भी कंपटीशन एग्जाम है, उसके लिए बहुत ही हेल्पफुल हो सकता है। ठीक है, तो इसका क्वेश्चन देखिए आपका हम इसमें लेंगे प्रथम जितने भी हैं, जैसे कि भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन है, ये सब बहुत बार ये सब कंपटीशन में पूछा ही जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन को। तो पहला क्वेश्चन देखिए, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन है? ये बहुत बार ऐसा ऐसा क्वेश्चन पूछता है एग्जाम में। ठीक है, देखते हैं इसका आंसर। तो आंसर इसका आपका लॉर्ड विलियम बेंटिक होगा, लॉर्ड विलियम बेंटिक होगा। ठीक है, तो भारत का अंतिम गवर्नर जनरल एवं प्रथम वायसराय कौन है? तो अंतिम और प्रथम दोनों लॉर्ड कैनिंग हैं। तो ये सब नोट्स कर लीजिए बुक में, क्योंकि बहुत ही आपके लिए ये सब काम करेंगे। ठीक है, बहुत ही ये सब काम करेंगे आपके लिए। तो इसको वीडियो को अच्छा लग रहा है तो लाइक करते चलें और सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसा ही क्वेश्चन हम RRB alp technician के लिए लाते रहते हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन। भारत का अंतिम वायसराय, इस सब में कंफ्यूज मत होइएगा। ठीक है, देखिए भारत का अंतिम वायसराय आपका लॉर्ड माउंटबेटन होता है, लॉर्ड माउंटबेटन। ये सब कॉपी में लिख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बहुत बार इसमें जितने आपके हिस्ट्री है ना, तो इससे आपका लगभग तीन चार क्वेश्चन जरूर आएंगे एग्जाम में, जरूर पेपर में ये सब क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सब। देखते हैं अगले क्वेश्चन। स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन है? स्वतंत्र भारत का गवर्नर जनरल आपका लॉर्ड माउंटबेटन है, लॉर्ड माउंटबेटन। ये जो देखिए भारत का अंतिम वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन और प्रथम भी भारत का, अगर पूछ दिया स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर तो लॉर्ड माउंटबेटन ही होगा, और भारत का अंतिम वायसराय पूछेगा तो आपका लॉर्ड माउंटबेटन होगा। इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। ठीक है, देखते हैं अगला क्वेश्चन। स्वतंत्र भारत का प्रथम तथा अंतिम गवर्नर जनरल कौन है? तो आपका देखिए राजगोपालचारी, चक्रवर्ती राजगोपालचारी आपका सही आंसर है। ठीक है, तो ये सब कॉपी में नोट्स ही कर लीजिए, क्योंकि बहुत बार ये सब रिपीट होते रहता है क्वेश्चन। ठीक है, देखते हैं क्वेश्चन अगला। भारत का प्रथम राष्ट्रपति कौन था? भारत का प्रथम राष्ट्रपति आपका डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, राजेंद्र प्रसाद आपका प्रथम राष्ट्रपति थे। ठीक है, तो इसमें जितने भी ये आपके एग्जाम में आने वाले हैं जो कि प्रथम में है, तो आपका ये सब सब कवर कर दिया गया है इसमें, जो कि आपके आने वाले एग्जाम में बहुत ही हेल्पफुल हो सकता है। ठीक है, तो वीडियो अच्छा लगता रहे तो इसको लाइक एवं सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, और शेयर ज़रूर करें। तो क्वेश्चन देखते हैं, भारत का प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन है? तो आपका प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति जाकिर हुसैन है। जाकिर हुसैन प्रथम आपका राष्ट्रपति मुस्लिम में हैं, ठीक है। भारत का प्रथम उपराष्ट्रपति, ये सब बहुत बार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में, ठीक है, ये सब बहुत बार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो इसका उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे और यही आपका दूसर का राष्ट्रपति बन गए थे, ठीक है। प्रथम आपका डॉक्टर सर्वपल्ली थे और दूसर का बार जो हुआ ना उसमें ये डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन राष्ट्रपति हो गए थे। अगर पूछा जाए कि दूसर का राष्ट्रपति कौन है तो यही होंगे डॉक्टर राधा सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी ही, ठीक है। देखते हैं अगले क्वेश्चन को, भारत का प्रथम प्रधानमंत्री कौन था? तो ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए कि बहुत बार ये सब रिपीट होते रहते हैं क्वेश्चन पेपर में आपका। तो भारत का प्रथम प्रधानमंत्री आपका जवाहरलाल नेहरू है, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। देखिए भारत का प्रथम प्रधानमंत्री एवं गृह मंत्री कौन है? प्रधानमंत्री और गृह मंत्री दोनों प्रथम सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं, ठीक है, जो कि आपका ये दोनों हैं, गृह मंत्री और प्रधानमंत्री दोनों आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं, ठीक है। तो ये सब कॉपी में नोट्स कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये सब, बहुत ही काम करेंगे एग्जाम में। देखिए भारत का प्रथम शिक्षा मंत्री, भारत का प्रथम शिक्षा मंत्री अबुल कलाम आज़ाद है, ठीक है, अबुल कलाम आज़ाद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, भारत के केंद्रीय मंत्रिमंडल में इस्तीफा देने वाला प्रथम मंत्री कौन है? तो आपका प्रथम मंत्री ये श्याम, ये जो है ना, ये श्याम प्रसाद मुखर्जी, जो कि 1950 में थे मंत्रिमंडल इस्तीफा देने वाला प्रथम मंत्री, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। प्रथम चीफ और एयर स्टाफ कौन है? तो आपका air marshal sir Thomas Amherst sir. तो इसमें जितने भी प्रथम है ना उसको सबको कवर कर दिया गया है। इसका एग्जाम अगर प्रथम का आया एग्जाम में तो इससे बाहर कभी नहीं आएंगे। तो इसको एकदम रट लीजिए, कोई इसको रट लीजिएगा ना तो कोई आपको नहीं पीछे कर सकता है, क्योंकि इतना इसमें कवर प्रथम का हो गया ना कि इससे बाहर आने का बात ही नहीं है, ठीक है। प्रथम चीफ और एयर स्टाफ कौन है? तो आपका air marshal sir Thomas Amherst है, ठीक है। देखिए अगले क्वेश्चन, भारत का प्रथम वायुसेना अध्यक्ष कौन है? तो आपका एयर मार्शल एस मुखर्जी। आपका ये थॉमस एम हर्स्ट हो गया था, वही आपका एयर मार्शल एस मुखर्जी हैं, जो कि वायुसेना का अध्यक्ष प्रथम थे, ठीक है।
भारत का प्रथम नौसेनाध्यक्ष है आपका कौन है? तो ये है vice admiral R D Katari, ठीक है। तो इसको देख लीजिए और इसको नोट्स ज़रूर बनाइए क्योंकि बहुत ही आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। प्रथम में तो कोई आप काट ही नहीं सकता है कि कहीं गलती हो गया मेरा आंसर, ठीक है। प्रथम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, प्रथम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आपका था जनरल एम राजेंद्र सिंह, ठीक है, ये है, ठीक है। स्वतंत्र भारत का प्रथम कमांडर इन चीफ कौन है? तो आपका जनरल करियप्पा जो है, ठीक है। प्रथम फील्ड मार्शल कौन है? तो आपका जनरल मानेकशॉ जो है ये है, ठीक है। लोकसभा का प्रथम अध्यक्ष, ठीक है, लोकसभा का प्रथम अध्यक्ष आपका गणेश वासुदेव मावलंकर है। ये सब बार बार ये पेपर में पूछ दिया करता है, तो इसको नोट्स जरूर बना लें क्योंकि आपके आने वाले एग्जाम में बहुत ही हेल्पफुल है। भारत के प्रथम चयुक्त चयन आयुक्त, इसमें दो या तीन तो यहाँ लगभग क्वेश्चन आ ही जाते हैं इससे, आपके पेपर में कोई भी आप एग्जाम दिए इससे आ ही जाता है, ठीक है। तो भारत का प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन था? तो आपका ये भी वी आई क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है ये सब। जस्टिस हीरालाल जे कानिया थे, ठीक है। स्वतंत्र भारत में जन्मे उनतीस सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो आपका न्यायमूर्ति सरोज होमी कापड़िया है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, तो इसको आप स्क्रीनशॉट भी लेकर इसको आप लिख लें क्योंकि बहुत ही आपके लिए हेल्पफुल है ये सब, ठीक है। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम भारतीय न्यायाधीश अध्यक्ष कौन था? तो आपका डॉक्टर नागेंद्र सिंह था, जो कि आपका अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम न्यायाधीश थे। तो ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए जी, बहुत ही है, बहुत ही है ये सब, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम न्यायाधीश तो बेनेगल रामाराव, जो कि आपका अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम न्यायाधीश हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन है? तो व्योमेश चंद्र बनर्जी, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष आपका बदरुद्दीन तैयब, ये तो बहुत ही वी वी आई क्वेश्चन है, बहुत बार ये सब क्वेश्चन पूछ लिया है, ठीक है। राष्ट्रीय कांग्रेस में सम्मेलन में भारत की स्वतंत्रता का प्रस्ताव पेश करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? तो हसरत नोमानी, नोमानी जो है प्रथम है, ठीक है। नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय कौन है? तो रविंद्रनाथ टैगोर। ये बहुत वी वी आई क्वेश्चन है आपके लिए। नोबेल पुरस्कार जो है ना बहुत ही वी वी आई क्वेश्चन है आपके लिए।
तो इसको बहुत ही वीवीआई में लगा दीजिए कि ये बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, ठीक है। ये सब क्वेश्चन लिख लीजिए भाई, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें पेपर में आपका एक या दो क्वेश्चन पूछ ही लिया करता है कभी कोई भी एग्जाम में। देखिए ये भी नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, भारत का प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता कौन है? तो ये बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में, हम पेपर बहुत देख चुके हैं इसका प्रीवियस ईयर के जो भी एल पी टेक्नीशियन जो है ये और क्या कहते हैं एसएससी का, तो इसमें बहुत ही बार ये सब क्वेश्चन हम देख चुके हैं, ठीक है। तो आपका सी वी रमन जो कि भौतिकी के लिए आपका नोबेल पुरस्कार इसको मिला है, भौतिकी के लिए नोबेल पुरस्कार मिला है, ठीक है। मैग्सेसे अवार्ड पाने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? तो आचार्य विनोबा भावे है, आचार्य विनोबा भावे, ठीक है। स्टालिन पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय सैफुद्दीन किचलू, सैफुद्दीन किचलू जो है आपका स्टालिन पुरस्कार प्राप्त करने वाला है, ठीक है। देखते हैं अगले क्वेश्चन। तो चलिए फ्रेंड्स, thank you. आप जो भी नए हैं इस पर तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, सब्सक्राइब कर लें और लाइक के साथ ही कर लें, ठीक है। और वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करें और शेयर ज़रूर करें दोस्तों, क्योंकि बहुत ही मेहनत करने के बाद ये सब क्वेश्चन हम लोग लाते हैं। सब्सक्राइब एवं लाइक कर लें, ठीक है, ठीक है। और लाइक ही आपके लिए, हमारे लिए आपका बहुत ही बड़ा योगदान रहेगा, ठीक है। सब्सक्राइब ज़रूर करें इस चैनल को। इसी तरह वीडियो चाहिए तो आप कमेंट भी कर सकते हैं मेरा चैनल dabgar study पर, ठीक है। तो चलते हैं, नेक्स्ट डे मिलते हैं आपके लिए।